हेला अरवन इस वीडियो में हम अपने कोर्स के बारे में कुछ इंफॉर्मिशन आप सभी को देंगे हर साल जब भी हम एक नया सेशन या नया पैज स्टार्ट करते हैं तो इसमेह पर अपनी कोर्स के सभी इंफॉर्मिशन आप सभी एक साथ शेयर करते हैं तो जैसे कि last session में हमारे पास UGCnet का live class का जो हमने course start किया था उससे पहले हमने date announce की थी तो उसी तरिके से इस बार भी जो हमारा next live session है live batch है उसकी dates हम लोग announce कर रहे हैं तो सबसे पहले एक बार देख लेते हैं कि हमारे पास क्या-क्या courses है और आपको इसमें से जिस भी course case लिए इंट्रस्ट है किसी course में आपको इंट्रस्ट है तो आप इसके बार information दे सकते हैं तो currently हमारे पास जो courses है सबसे पहला course है आपके पास KBS PGT के लिए तो जो जितने भी PGT examination है which is post graduate teacher for school level तो throughout the country जितने भी PGT examinations होते हैं सबका syllabus लगबख लगबख सेम रहता है चाहें यह KBS PGT हो या फिर डेली Subordinate Service Selection Board यानगी DTSB हो या फिर UP LT Grade teacher हो या फिर किसी भी state का अलग से examination हो सबी most of the examinations का जो syllabus है PGT computer science का वो लगबख सेम रहता है तो यह जो PGT course है इसके अंदर हमारे पास pre-recorded videos है यहां पर हम लोग live classes प्रवाइड नहीं करते हैं इसके सिर्स pre-recorded videos है जो recordings हैं सभी content की पूरे syllabus की और इसके अंदर तीन packages है 4 months, 8 months और 12 months According to your requirement आप अपने recording package choose कर सकते हैं और उसके according आप इसको study कर सकते हैं अब देखिए जितने भी PGT examinations है जितने भी competitive examinations है ऐसा नहीं हो सकता कि magically आप एक रात में या एक महीने में उसके preparation कर लें because it is a nature of the examinations competitive आप दूसरे students के साथ compete कर रहे हैं तो लगबग आपको मेरी recommendation है कि कम से कम आपको किसी भी examination की prepare करने के लिए 6 months चाहिए 6 months के preparation में आप किसी examination को अच्छे से prepare कर सकते हैं तो जैसे कि KBS PGT examination में recommend करेंगो कम से कम आप 6 मेने के preparation करेंगे तब आप इसको अच्छे से prepare कर पाएंगे अब जो दूसरा course है हमारे पास हो है gate computer science course और gate computer science course में भी हमारे पास दो अलग अलग packages है पहला है आपके पास pre-recorded यानि कि जिसमें फूरे syllabus और content के recordings होंगी दूसरा है आपके पास live classes यानि कि जहां पर जो भी हमारे पास classes है वो live होंगी live streaming mostly जो streaming होती है classes की वो evening में रहती है या फिर early morning रहती है तो evening में जो classes है वो 6 pm से रहकर रात को 9, 10, 11 बजह तक हमारे पास classes होती है तो जो live classes है वो इस समय पर उसका batch है वो 15th of December से start हो रहा है तो अपनी requirement recording अगर आप enroll करना चाहते है तो अपनी requirement recording यहाँ पर enroll कर सकते है उसके लिए आपके पास live classes के लिए तो time नहीं बचा है उसके लिए आप pre-recorded ले सकते हैं लेकिन अगर आप 2021 के लिए prepare कर रहे है तो it's better कि आप इसको ले सकते है अब pre-recorded में भी सारा syllabus पूरा completely covered है but again gate के लिए कम से कम आपको 4-6 मेने चाहिए preparation करने के लिए आपको सिर्फ syllabus करने के लिए चाहिए होता है कि either you will take a one year course और six month course because that is going to be very good for you तो उसे आप अपने सबी doubts, queries और अच्छे से preparation भी आप अच्छे से कर सकते हैं फिर next आपके पास जो course आता है वो है UGC Net Computer Science course अब यह जो UGC Net Computer Science course है सबसे हमारा hottest selling course है एसा इस वज़े से because throughout the country कोई भी आसा institution नहीं है या कोई भी आसा coaching नहीं है जो इतना ही अच्छे तरीके से इतना better content provide करता है जस्ट एक number में आपको देता हूँ, last year हमारे पास UGC Net Computer Science में लगबग 1800 admissions थे और GATE Computer Science में हमारे पास लगबग 300 admissions के आसपास थे तो लगबग 800 बच्चों नहीं admissions लिया तो उनने कुछ सोच के admission लिया होगा उनको हमारे पास कुछ trust होगा, कुछ हमारे पास market value है इस वज़े से उनने admission लिया हमारे पास एक 6 months के life class का course है जो कि June 2020 के टार्गेट कर रहा है और फिर 1 year का life class का course है जो कि December 2020 के टार्गेट कर रहा है और मेरे recommendation यह है personal recommendation कि UGC Net का जो पूरा syllabus है उसको complete करने के लिए आपको कम से कम 8 मेंने चाहिए 8 months की requirement है तो अगर आप 6 months का भी course लेते हैं तो उसमें majorly आपके जितने भी important subject हैं उसे भी subject cover हो जाएंगे लेकिन अगर कुछ subject हैं जो जादे important नहीं है यानि कि जिन पर जादा questions नहीं आते जैसे की mobile computing हुआ तो ऐसे कुछ सबजेक्त हैं जहां से जादाrias questions नहीं आते हैं तो वह subject हम फिछ़ों पर पर शूड़ जाय सब्जेक्ट हैं उनको focus करते यहां पर जो one year course पूरा को पुरा syllabus थोली complete करते अं आप इस में ऐसा रहता है कि आप जब राइपrie लेंगे चाहें आप UGC NET के लिए रहे हैं या फिर आप GATE के लिए रहे हैं तो live classes में आपको यह pre-recorded जो पूरा course है या इसके साथ साथ में मिलता है तो यानकि आप पूरी के पूरी pre-recorded courses का यहाँ पर आप use कर सकते हैं प्लस अपने जो live classes है उसको भी attend कर सकते हैं अब उसके लावा हमारे पास दोन courses है एक है placement to depression और एक है machine learning अभी जो placement to depression का course है यह course पहले हुआ करता था हमारे पास pre-recorded के लिए लेकिन स्टूडेंट्स हैं काफी लोग नहीं पढ़ पाते हैं तो इसलिए से हमने इस placement to depression कोर्स हो convert कर दिया है live classes में तो आपके पास three days per week live class रहेगी which is on Saturday, Sunday and one day in a week और mostly जो timings है वो आप evening timing ही जाधा रहती है यहाँ पर वर्किंग प्रोफेशनल है, वर्किंग लोग है तो इसलिए evening timing रहती है पर Saturday, Sunday day timing यहाँ पर रहती है तो यह इसका जो बैज हो भी 15th of December से start हो रहा है और next जो सबसे नया कोर्स है हमारे पास हो है machine learning course अभी जो machine learning course है it is kind of an introductory course जिसके अंदर हम applied aspects of machine learning को cover करते हैं इसमें आपक प्रोग्रामिंग हो गया या फिर आपके जो examples है real world examples कि किस तरीके से आप machine learning को apply कर सकते हैं उसमें mathematics किस तरह से use होती है because linear algebra बहुत जादा machine learning में use होती है उसके लबाब फिर आपके पास कुछ examples है जैसे self driving cars एक example है या फिर बहुत सारे data set है जहां पर हम लोग machine learning algorithms को apply करेंगे तो यह जो course है complete यह उन students के लिए design है जो working professionals है इसमें पर जैसे for example you are currently teaching in a college as assistant professor या फिर आप इसमें पर career change की सोच रहे हैं तो आपको basics of machine learning करना है तो यह जो course है basics of machine learning के लिए है यह course बहुत जादा in depth नहीं है but again it is a good level basics of machine learning थाकि आपका बहुत अच्छा base create हो जाए machine learning के related और वो चीज़ हम यह आपर cover करेंगे इसकी जो classes है वो Saturday Sunday होंगी सिर्फ only on weekends that is two days पर भी और next six months तक इसी classes होंगी और इसका जो batch है वो भी 15th of December से ही start हो रहा है तो अगर आपको हमारे किसी भी course के लिए enroll करना है तो आप हमारे contact number पे call कर सकते हैं which is 9821-876104 और इस number पे आप call करके या WhatsApp करके इन सभी courses की पूरी information ले सकते हैं अगर आपको कोई भी doubt है please do messages and we'll be happy to answer all of your doubt okay and don't forget to visit our website so our website is www.dgmento.com तो वहाँ पर जाके आप सारी information सभी courses के बारे में ले सकते हैं so I hope that you like the video if you need any information please call us or WhatsApp us and we'll be happy to answer your queries thank you so much for watching